राधे राधे, भगवान की कृपा से आप सब अच्छे होंगे। आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि Veerwaar wale din हम ऐसे क्या उपाय करें जिससे हमारे घर में sukh sampda की बढ़ोतरी हो। Veerwaar wale din हमें गंगा जल में हल्दी डालकर सारे घर में छिड़काव करना चाहिए। इससे घर की नकारात्मकता दूर होती है और सुख समृद्धि की वृद्धि होती है और जो काम हमारे नहीं बन रहे वो बनने लग जाते हैं। और Veerwaar wale din कभी भी घर में पोछा नहीं लगाना चाहिए और ना ही स्त्रियों को अपना सिर धोना चाहिए। और Veerwaar wale din चना, तुलसी और गुड़ भगवान विष्णु को जरूर अर्पण करना चाहिए। अगर आप मंदिर नहीं जा सकते तो घर के मंदिर में ही भगवान विष्णु को चने की दाल, गुड़ और तुलसी अर्पण करनी चाहिए। फिर वो जब भी मंदिर आप जाएं तो विष्णु भगवान के चरणों में रख देनी चाहिए। और Veerwaar wale din कभी भी घर की जो डीप क्लीनिंग है वो नहीं करनी चाहिए। किसी भी तरह की साफ सफाई घर में, जैसे कि मंदिर की सफाई Veerwaar wale din, Ekadashi वाले दिन और पूर्णिमा वाले दिन नहीं करनी चाहिए। इससे हमारे जो घर के सुख हैं उन पे असर होता है और हमारे कामों में अड़चने आती हैं। और Veerwaar wale din हमें अवश्य ही मंदिर जाना चाहिए और भगवान विष्णु का जो सहस्त्र नाम है उसका पाठ करना चाहिए। और Veerwaar wale din अगर हो सके तो भगवान विष्णु को तुलसी की माला जरूर अर्पण करनी चाहिए। इससे भगवान विष्णु बहुत ही प्रसन्न होते हैं और हमारे सुख सौभाग्य की वृद्धि करते हैं। हमें नई गाड़ी और कोई भी अगर घर में नया सामान लाना है तो Veerwaar wale din ही लाना चाहिए। और अगर शादी का मुहूर्त Veerwaar wale din निकल आता है तो ये बहुत ही अच्छा होता है। इससे पति पत्नी के संबंधों में कभी भी दरार नहीं आती और पत्नी घर में सुख सौभाग्य लेकर आती है। इस तरह से हमें Veerwaar wale din इन बातों का जरूर ध्यान रखना चाहिए जिससे कि हमारे घर में सुख सौभाग्य की वृद्धि हो। बोलो विष्णु भगवान की जय।